दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ ai से एनिमेशन वीडियोस बनाकर ऑनलाइन पैसे कमाने का दो बेस्ट तरीका। ये वीडियो बाकी वीडियो से अलग है। इसमें मैं कमाल के एनिमेशन वीडियो बनाना तो सिखाऊंगा ही, साथ में ये भी बताऊंगा कि ऑनलाइन पैसे कमाना कैसे है, उसका पूरा स्ट्रैटेजी। यूट्यूब पर बच्चों की कार्टून वीडियोस बहुत ज़्यादा देखी जाती है। एक एक वीडियो पर दो मिलियन, दस मिलियन, इवन सौ मिलियन तक व्यूज आ जाती है। एक सिंगल किड्स कार्टून वीडियो से लोग दस हजार से लेकर दस लाख रुपए तक कमा रहे हैं गूगल एडसेंस से। इस वीडियो को देखो।
दिन भर मुंह चलाता है, बहस करता है।
Oh no!
अबे पढ़ाई लिखाई करनी है कि नहीं? सीखता है कहाँ ये सब?
मैं पढ़ाई लिखाई से ही तो सीखता हूँ ये सब।
अच्छा, कौन सी पढ़ाई है भाई साहब जो बहस करना, लड़ाई करना सिखाती है?
है ना, वकालत की पढ़ाई, जो बहस करना और लड़ाई करना दोनों ही सिखाती है।
मैंने इस वीडियो को 10 मिनट में बनाया है फ्री ऑफ कॉस्ट इन चार एआई टूल्स की हेल्प से। इससे भी बढ़िया आप बना सकते हो। पहले इस तरह के 2D animation videos बनाने में लिटरली बहुत टाइम लगता था, बट अब ऐसा नहीं है। जमाना बदल चुका है। अब हमारे पास है एआई टेक्नोलॉजी का फुल एक्सेस, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। ये कंप्लीट ट्यूटोरियल वीडियो है जिसे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कि ये सारा काम आप कैसे खुद कर सकते हो कुछ मिनटों में। इसमें वीडियो की स्टोरी क्रिएट करने के लिए हम चैट जीपीटी का यूज़ करेंगे और voice over, animation, visuals, video editing के लिए इन बाकी एआई टूल्स का यूज़ करेंगे। और हाँ, अभी ये सारे एआई टूल्स फ्री हैं, बट आगे चलकर अगर ये पेड हो गए तो इसका भी एक बेस्ट अल्टरनेटिव बताऊंगा। ये काम आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हो। इस वीडियो का कोई भी पार्ट मिस करने की गलती मत करना, क्योंकि इस सिंगल वीडियो में आप चार अमेजिंग स्किल सीखोगे जो आगे चलकर आपको कंटेंट क्रिएट करने में लाइफ लॉन्ग काम आने वाली है। तो अब चलो एक्सप्लोर करते हैं एआई एनिमेशन वीडियोस बनाने से लेकर ऑनलाइन पैसे कमाने तक का पूरा टिप्स और strategy. So without any further delay let's get started. Alright, so आप कोई भी एनिमेटेड कार्टून वीडियो इन फोर सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके बना सकते हो। Step one, script writing. Step two, voice over. Step three, create animated clips, graphics and visuals. और step four, video editing and sound editing. तो अब चलो मैं आपको इन फोर स्टेप्स को फॉलो करके एक काफी इंटरेस्टिंग एनिमेटेड वीडियो बना के दिखाता हूं। तो स्टार्ट करते हैं स्टेप वन से, स्क्रिप्ट राइटिंग। आपका एनिमेटेड वीडियो यूट्यूब पर तभी वायरल होगा जब उसमें होगा एक शानदार मोरल स्टोरी। जैसे कि ये देखो, आठ महीने पहले ये वीडियो अपलोड की गई है, चतुर किसान, दस मिलियन व्यूज है। तीन मूर्ख पंडित, ये वीडियो दो महीने पहले अपलोड की गई है, इक्कीस मिलियन व्यूज है। और ये देखो दानवीर बुढ़िया, जस्ट एक दिन पहले ये वीडियो अपलोड की गई है और एटी थाउजेंड से ज्यादा व्यूज है। इन सभी वीडियोस पर ज्यादा व्यूज इसलिए आते हैं क्योंकि इनमें होती है मोरल स्टोरी। बच्चे पूरा वीडियो देखते हैं ये जाने के लिए कि इस स्टोरी के अंत में क्या होगा। इससे वीडियो का वॉच टाइम बहुत ज्यादा हो जाता है और ये हेल्प करता है वीडियो को वायरल होने में। तो अगर आपको भी यूट्यूब पर एनिमेशन वीडियोस बनाकर पैसे कमाना है तो याद रखो मोरल स्टोरीज। इसी नीश पर वीडियो अपलोड करोगे तो सबसे जल्दी सक्सेस पाओगे। अब सवाल ये उठता है कि अच्छे अच्छे मोरल स्टोरीज लाए कहाँ से, और वो भी हिंदी में। तो इसके लिए आपका हेल्प करेगा चैट जीपीटी एआई टूल। यहाँ से आप free of cost unlimited moral stories create कर सकते हो जस्ट एक क्लिक में।
सभी स्टोरीज 100% यूनिक होगा। ओके सो अब डेमो देख लेते हैं। चैट जीपीटी से मोरल स्टोरीज क्रिएट करने के लिए गूगल में टाइप करना है आपको चैट जीपीटी और इस लिंक पर क्लिक करके अपने जीमेल से लॉगिन हो जाना है। दोस्तों चैट जीपीटी एक बहुत ही एडवांस एआई टूल है। ये मल्टी लैंग्वेज को सपोर्ट करता है। तो अगर आप प्रॉम्प्ट इंग्लिश में नहीं लिख पाते हो तो कोई बात नहीं है, ये हिंदी, बंगाली, गुजराती जो भी लैंग्वेज आपको आता है उसमें आपकी बात को अच्छे से समझ जाएगा और आप जैसा चाहते हो एग्जैक्ट वो चीज़ लिख के दे देगा। तो हम लोग भी हिंदी मोरल स्टोरी क्रिएट करने के लिए प्रॉम्प्ट हिंदी में लिखेंगे ताकि सबको समझ में आए। तो मैं यहाँ प्रॉम्प्ट में टाइप करूँगा 400 वर्ड्स का एक हिंदी मोरल स्टोरी लिखो जिसमें हर मिनट पर सस्पेंस आए। स्टोरी का एक अट्रैक्टिव नेम भी सजेस्ट करो और हाँ, स्क्रिप्ट में प्रॉपर पंक्चुएशन, राइट टाइम पर पॉज, ये सब भी अच्छे से ऐड करो। स्टोरी 100% यूनिक होना चाहिए। तो मैंने ये सिंपल सा प्रॉम्प्ट लिख दिया है जैसे हम आम बोलचाल में बात करते हैं, और एंटर पे क्लिक कर दूंगा। तो देखो जस्ट कुछ सेकंड के अंदर आपके सामने हिंदी में मोरल स्टोरी रेडी है। आप काउंट कर सकते हो एग्जैक्ट 400 वर्ड्स का है और प्रॉम्प्ट में आपने जितने भी कंडीशन रखे थे ये उसके अकॉर्डिंग लिखा हुआ है। प्रॉम्प्ट लिखते समय आपने दो चीज़ों को नोटिस किया होगा। पहला ये कि मैंने बोला था कि मोरल स्टोरी में हर मिनट पर एक सस्पेंस आए, इससे ये फ़ायदा होगा कि वीडियो का वॉच टाइम बढ़ जाएगा। दूसरा कंडीशन ये दिया कि सही से पंक्चुएशन और राइट टाइम पर पॉज लगाओ। इससे ये फ़ायदा होगा कि जब हम इस स्क्रिप्ट को एआई वॉइस ओवर सॉफ्टवेयर में ले जाएंगे और वहाँ पे पेस्ट करेंगे वॉइस जनरेट करने के लिए, तो वो बहुत अच्छे से जनरेट करेगा इमोशन के साथ, सही समय पे पॉज लेगा, इमोशन से बोलेगा। देखो कितना इंटरेस्टिंग है कि मान लो आपको ये स्टोरी अच्छा नहीं लगा तो जस्ट आपको क्या करना है, इसी चैट के अंदर आना है और एक और प्रॉम्प्ट लिखना है, मुझे ये स्टोरी अच्छा नहीं लगा, दो और स्टोरी लिखो जो इससे भी अच्छा हो। जैसे आप ये प्रॉम्प्ट टाइप करोगे आपके सामने दो और स्टोरी ये लिख के रख देगा। तो जो भी आपको स्टोरी अच्छी लगे वो सेलेक्ट कर लो। मैंने आप लोगों को डेमो दिखाने के लिए 400 वर्ड्स का स्टोरी जनरेट किया। आप जितने चाहो उतने वर्ड्स का क्रिएट कर सकते हो। अगर आपको एक मिनट का वीडियो बनाना है तो इसके लिए मिनिमम 150 से 160 वर्ड्स का स्क्रिप्ट चाहिए। आप चाहो तो इंग्लिश में भी मोरल स्टोरी वीडियो बना सकते हो, ये भी काफ़ी चलते हैं। बस यहाँ पर प्रॉम्प्ट में हिंदी की जगह पर इन इंग्लिश कर दो, ये पूरा मोरल स्टोरी इंग्लिश में लिख देगा। आप ये वीडियो देखो, एक महीने पहले अपलोड की गई है, द पावर ऑफ साइलेंस। ये इंग्लिश मोरल स्टोरी है। हैरान करने वाली बात ये है कि ये फुल वीडियो एआई से बनाया गया है। पूरे वीडियो में सिर्फ एक इमेज है, वो भी मूव नहीं कर रहा है, ऑडियो चल रहा है और टेक्स्ट चल रहा है। इस पे दो लाख चौवन हजार व्यूज आया हुआ है जस्ट एक महीने के अंदर। देखो जब से चैट जीपीटी लॉन्च हुआ है तब से लेकर अब तक ये फ्री है और आगे भी जीवन भर फ्री ही रहेगा, क्योंकि ये एक ओपन सोर्स प्रोजेक्ट है। हाँ, कुछ एक्स्ट्रा फीचर के लिए ये लोग चैट जीपीटी 4 लाए हुए हैं जो कि पेड है। आप अपना ऑलमोस्ट सारा काम चैट जीपीटी 3.5 से करवा सकते हो। ओके, सो आप लोग को जस्ट एक डेमो दिखाने के लिए चैट जीपीटी से मैंने 320 वर्ड का ये मोरल स्टोरी लिखवाया है। खुद पर विश्वास, बहुत अच्छा मोरल स्टोरी है।
आप वीडियो पॉज करके पढ़ भी सकते हो। तो चलो इस मोरल स्टोरी को एक ब्यूटीफुल एनिमेटेड वीडियो में कन्वर्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए एक सुंदर सा वॉइस। तो इसके लिए चलते हैं अपने वीडियो के स्टेप टू में, that is A I voice over. दोस्तों वैसे तो AI से वॉइस ओवर के लिए सैकड़ों फ्री टूल्स हैं, स्क्रीन पर आप टॉप फाइव के नाम देख सकते हो, बट इनमें से जो मुझे सबसे बेस्ट लगा वो है इलेवन लैब्स डॉट आई ओ। इसका ऑडियो सुन के आप लिटरली चौंक जाओगे। जितने भी popular fully A I based YouTube channels या इंस्टाग्राम पेजेस आप देख रहे हो, वो लोग भी अपना वॉइस इलेवन लैब से ही क्रिएट कर रहे हैं। अपने इस वीडियो के स्टार्टिंग इंट्रो में जो मैंने आपको एक एनिमेशन क्लिप दिखाया था, उसका भी वॉइस ओवर मैंने इसी वेबसाइट से किया था। सबसे अच्छी बात यह इस वेबसाइट की कि यहाँ पर आप फ्री प्लान में भी हर महीने दस हज़ार वर्ड्स तक के वॉइस क्रिएट कर सकते हो। टेन थाउजेंड वर्ड्स यानी कि आप फोर टू फाइव मिनट के ट्वेल्व या थर्टीन वीडियो का free of cost voice over create कर सकते हो हर महीने। ओके, सो इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। लिंक पर क्लिक करके वेबसाइट पर आ जाना है आपको। साइन अप पर क्लिक करके अपने ईमेल से अकाउंट बना लो और लॉगिन हो जाओ। इसके बाद ऐसा इंटरफेस आएगा, यहाँ आपको स्पीच सिंथेसिस पर क्लिक करना है। ये जो मैंने डेमो के लिए स्क्रिप्ट लिखा है, मैं चाहूँ तो पूरी स्टोरी को किसी एक मेल या फीमेल के ऑडियो में वॉइस जनरेट करा सकता हूँ और पूरा वीडियो उसी ऑडियो पर बना सकता हूँ। बट थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए मैं दो लोगों का ऑडियो यूज़ करूँगा, एक मेल का एक फीमेल का। देखिए इस कहानी में एक ऋषि भी बोल रहा है, तो जब जब ऋषि बोलेगा तो हम लोग एक भारी भरकम किसी मेल का ऑडियो यूज़ करेंगे और बाकी पूरी स्टोरी एक फीमेल स्टार्ट करेगी। आपके पास एक महीने में दस हज़ार वर्ड्स का कोटा है। अगर आपको कम वर्ड्स में अच्छा वॉइस जनरेट करना है तो इसके लिए स्क्रिप्ट को पूरा एक साथ कॉपी पेस्ट मत करो, बल्कि उसके छोटे छोटे पार्ट्स को कॉपी पेस्ट करो और उसका वॉइस जनरेट करो। छोटे छोटे पार्ट्स में वॉइस जनरेट करने का ये फायदा है कि अगर उसमें कोई गलती है तो आप तुरंत सुन के सही कर लोगे। इस तरह का पूरा वर्ड खराब नहीं होगा, जस्ट वो जो छोटा पार्ट है वही वर्ड खराब होगा। जैसे इस स्क्रिप्ट में जो स्टार्टिंग का ये पार्ट है, एक जंगल में रमेश और सुरेश नामक दो दोस्त रहते थे। एक दिन उन्हें एक बुजुर्ग ऋषि मिला। ऋषि ने कहा, ये स्टोरी का स्टार्टिंग लाइन है, तो मैं चाहता हूँ कि इसे एक फीमेल बोले, तो मैं इस लाइन को कॉपी कर लूंगा और यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। अब मॉडल चूज करना है तो जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे तो बहुत सारे मॉडल्स के लिस्ट आ जाएंगे। यहाँ पर सबका वॉइस सुन सकते हो। मॉडल में बेस्ट फीमेल वॉइस के लिए मैं बेला को चूज कर लेता हूँ क्योंकि इसका ऑडियो काफ़ी अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर आपको जनरेट पर क्लिक कर देना है। देखो वॉइस जनरेट हो गया है, आप इसे सुनो,
एक जंगल में रमेश और सुरेश नामक दो दोस्त रहते थे। एक दिन उन्हें एक बुजुर्ग आर्षि मिला। आर्षि ने कहा,
है ना कमाल का वॉइस। बट ये ऋषि को रसी बोल रही है, तो मैं यहाँ पर ऋषि वाला री हटाकर रस्सी वाला री लगा दूंगा, फिर जनरेट पर क्लिक कर दूंगा। अब इस ऑडियो को सुनो।
एक जंगल में रमेश और सुरेश नामक दो दोस्त रहते थे। एक दिन उन्हें एक बुजुर्ग ऋषि मिला। ऋषि ने कहा,
आप अपने हिसाब से अलग-अलग मॉडल चूज कर सकते हो, बहुत सारे मॉडल्स हैं। जैसे ये सुनो,
एक जंगल में रमेश और सुरेश नामक दो दोस्त रहते थे।
एक दिन उन्हें एक बुजुर्ग ऋषि मिला। ऋषि ने कहा,
है ना एकदम शानदार वॉइस, ये भी बहुत अच्छा मॉडल है। इसका नाम है मटिल्डा। आप मटिल्डा सर्च करके इस मॉडल का वॉइस जनरेट करा सकते हो। अब इस वॉइस को डाउनलोड कैसे करें, तो यहाँ पर देखो एक डाउनलोड का आइकन है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो वॉइस डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होते ही आपको अपने मोबाइल में या डेस्कटॉप पर एक फोल्डर बना लेना है और वहाँ पर इन सभी वॉइस को कॉपी पेस्ट कर देना है। इस तरह आपके सारे क्लिप्स एक जगह रहेंगे और सबसे ज़रूरी, सभी क्लिप्स को क्रम से वन टू थ्री रीनेम कर दो। इस तरह बाद में आपको एक साथ मर्ज करने में बहुत ईजी रहेगा। वीडियो एडिटिंग वाले स्टेप में इन सभी ऑडियो को एक साथ मर्ज करेंगे। स्क्रिप्ट में देखो, अब ये लाइन ऋषि बोलना स्टार्ट करेगा। तुम दोनों बहुत भोले और अच्छे हो। आज मैं तुम्हें एक जीवन बदल देने वाली जंगल की कहानी सुनाऊंगा जिसकी मदद से तुम अपने हर लक्ष्य को पा सकते हो। तो ये लाइन मैं चाहता हूँ कि एक भारी भरकम ऑडियो में मेल बोले। तो इसके लिए ऋषि वाली लाइन को कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर मॉडल में जाकर एंटनी नाम का मॉडल चूज कर लेंगे और जनरेट पर क्लिक कर देंगे। अब इस ऑडियो को सुनो,
तुम दोनों बहुत भोले और अच्छे हो। मैं तुम्हें एक जीवन बदलने वाली जंगल की कहानी सुनाऊंगा, जिसकी मदद से तुम अपने हर लक्ष्य को पा सकते हो।
है ना एकदम शानदार ऑडियो। और इसको भी यहाँ से डाउनलोड करके रीनेम में टू कर देंगे और अपने फोल्डर में पेस्ट कर देंगे। हमारे पास दो क्लिप रेडी है, एक मेल का एक फीमेल का। इस तरह आपको सारे स्क्रिप्ट का छोटे छोटे टुकड़ों में वॉइस जनरेट कर लेना है और इस फोल्डर में पेस्ट कर देना है। सबका रीनेम वन टू थ्री करके सेव कर लेना है। जैसे आप देख सकते हो इस स्टोरी का जो स्टार्टिंग का थर्टी परसेंट पार्ट है उसका मैंने वॉइस जनरेट कर लिया है अलग अलग टुकड़ों में। ऑलराइट, सो अब चलते हैं अपने इस वीडियो के सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट पर, step three, creating animation and visuals, जहां पर हम इस स्टोरी और ऑडियो से मैच करता हुआ एनिमेशन क्लिप बनाएंगे, एआई आर्ट्स विजुअल्स तैयार करेंगे। ओके, तो एआई से एनिमेशन वीडियो बनाने के लिए मुझे जो सबसे बेस्ट वेबसाइट लगी वो है Adobe Express animate your voice. यहाँ जस्ट आपको अपना वॉइस ओवर अपलोड करना है, कैरेक्टर बैकग्राउंड चूज कर लेना है और कुछ सेकंड्स में ये आपके ऑडियो का बोलता हुआ एनिमेटेड वीडियो में कन्वर्ट कर देगा, बिल्कुल इस तरह का।
एक जंगल में रमेश और सुरेश नामक दो दोस्त रहते थे।
चलो अपने डेमो स्टोरी का जो ऑडियो है उसको मैं एनिमेशन में कन्वर्ट करके दिखाता हूँ। गूगल में ये पूरा नेम टाइप करो, Adobe Express animate your voice, फिर इस लिंक पर क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ जाओ। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। देखो ये हंड्रेड परसेंट FREE टूल है, साफ साफ लिखा हुआ है फ्री फॉर एवर, मतलब हमेशा के लिए फ्री। सबसे पहले साइन अप पर क्लिक करके अपने ईमेल या जीमेल से अकाउंट बना लो और लॉगिन हो जाओ। लॉगिन होने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। देखो जो पीछे का बैकग्राउंड है वो बिल्कुल स्क्वायर है, तो सबसे पहले जो पीछे का बैकग्राउंड है उसका साइज यूट्यूब के साइज का कर लेते हैं। तो इसके लिए इस साइज के बटन पर क्लिक करो, फिर यहाँ से यूट्यूब सेलेक्ट कर लो और यहाँ पर लैंडस्केप चूज कर लेना है। साइज के बाद आपको अपने बैकग्राउंड का इमेज चेंज कर लेना है। तो अपना जो डेमो स्टोरी है उसमें एक लड़की कहानी सुना रही है, तो इसके लिए मैं घर के अंदर का ये वाला बैकग्राउंड चूज कर लेता हूँ, ये अच्छा लगेगा। आप कोई भी चूज कर सकते हो। अगर आपके स्टोरी के लायक बैकग्राउंड इमेजेस इनके लाइब्रेरी में नहीं है तो आप अपना खुद का बना बनाया बैकग्राउंड इमेजेस यहाँ से अपलोड कर सकते हो। अब अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से खुद का बैकग्राउंड इमेज कैसे क्रिएट करें, तो इसके लिए मैं अभी कुछ कमाल के एआई आर्ट्स जनरेट करने वाले फ्री टूल्स दिखाऊंगा वहाँ से कुछ सेकंड्स में अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से जैसा चाहो वैसा इमेज क्रिएट कर सकते हो। ओके, तो अभी मैं ये घर के अंदर वाला बैकग्राउंड रहने देता हूँ। फिर इसके बाद कैरेक्टर चूज करना है, तो इसके लिए जस्ट इस कैरेक्टर के बटन पर क्लिक करो, बहुत सारे कैरेक्टर्स आ जाएंगे। तो मैं ये फीमेल वाला कैरेक्टर चूज कर लेता हूँ। ये साड़ी में है और काफी आर्टिस्टिक लग रही है। साइज और पोजीशन आप एडजस्ट कर सकते हो। तो मैं इसको सेंटर में यहाँ पर खड़ा कर देता हूँ और साइज थोड़ा सा स्मॉल कर देता हूँ। इसके बाद आपको अपना ऑडियो अपलोड करना है, तो इसके लिए यहाँ देखो चूज ऑडियो फाइल, इस बटन पर क्लिक करो और अपना ऑडियो अपलोड कर दो। तो हम लोग अपने फोल्डर में जाएंगे और अपना जो फर्स्ट ऑडियो था उसको चूज कर लेंगे। ये ऑडियो को अपलोड करके कुछ सेकंड्स के लिए प्रोसेसिंग कर रहा है, थोड़ा सा आपको वेट करना है। डन, एनिमेशन रेडी है, सुनो।
एक जंगल में रमेश और सुरेश नामक दो दोस्त रहते थे। एक दिन उन्हें एक बुजुर्ग ऋषि मिला।
आप देख सकते हो जैसे जैसे इस ऑडियो में लड़की बोल रही है सेम वैसा ही इसका लिपसिंग और एक्सप्रेशन है। अब इस डाउनलोड के बटन पर क्लिक करके इस वीडियो को डाउनलोड कर लो और यहाँ से कॉपी करके अपने फोल्डर में पेस्ट कर दो और इसका रीनेम चेंज करके एक कर दो। अब कुछ लोग ये कहेंगे कि ये तो बस एक जगह खड़ी होकर ऐसे ही बोल रही है, काफ़ी बोरिंग है। तो ऐसा नहीं है। जब हम इन सभी क्लिप्स को, म्यूजिक्स को एक साथ एडिटिंग करेंगे तो बीच-बीच में स्टोरी से मैच करता हुआ एआई से जनरेटेड काफ़ी अट्रैक्टिव एआई आर्ट्स लगाएंगे और उसको बीच-बीच में मूव कराएंगे, पीछे बैकग्राउंड म्यूजिक भी चलता रहेगा। तो ये सब ओवरऑल मिलाकर काफ़ी अट्रैक्टिव बन जाएगा। ओके, तो अपने स्टोरी का जो दूसरा सीन है जिसमें ऋषि बोलना स्टार्ट करता है, उसके लिए एनिमेशन वीडियो बना लेते हैं।
रमेश और सुरेश उत्साहित हो गए।
तो जैसा कि स्टोरी में है, ऋषि जंगल में दो बच्चों से मिलता है, तो हमारे पीछे बैकग्राउंड जो होना चाहिए वो जंगल का होना चाहिए। तो अगर आप बैकग्राउंड में जाओगे तो ये देख सकते हो ये मैच कर रहा है जंगल के लिए, तो मैं ये बैकग्राउंड चूज कर लेता हूँ। और ऋषि के लिए ये कैरेक्टर बेस्ट रहेगा क्योंकि इसके भी बाल ऋषि जैसे हैं। अब इसका ऑडियो चेंज करना है, ऋषि वाला लगाना है, तो इसके लिए रिप्लेस ऑडियो पर क्लिक करेंगे और अपना जो सेकंड नंबर पे ऋषि वाला ऑडियो था उसको अपलोड कर देंगे। प्रोसेसिंग डन, ये भी कंप्लीट हो गया। सुनो इसको।
तुम दोनों बहुत भोले और अच्छे हो। आज मैं तुम्हें एक जीवन बदलने वाली जंगल की कहानी सुनाऊंगा, जिसकी मदद से तुम अपने हर लक्ष्य को पा सकते हो।
गुड, अच्छा बना है। तो अब इसको भी यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करके सेव कर लेंगे अपने फोल्डर में। ऋषि का तो एनिमेशन बन गया, बट कहानी में जो दो बच्चे हैं उनका हमें एनिमेशन ऐसा बनाना है कि लगे वो ऋषि के बातों को सुन रहे हैं और अपना एक्सप्रेशन दे रहे हैं। इसके लिए यहाँ पर ऋषि को हटाकर जो फर्स्ट बॉय है उसके लिए मैं ये कैरेक्टर चूज कर लेता हूँ। इसको थोड़ा साइड में कर देता हूँ ताकि दूसरे बॉय के लिए भी जगह बच सके। यहाँ पर मैं दूसरे बॉय को लगा दूंगा। बैकग्राउंड सेम जंगल का ही रखते हैं। अब सुनने वाला रिएक्शन कैसे क्रिएट करें, तो इसके लिए रिकॉर्ड ऑडियो के बटन पर क्लिक करो और दो तीन सेकंड तक कुछ मत बोलो। जब आप कुछ भी नहीं बोलोगे, साइलेंट रहेगा, तो ये ऑटोमेटिक हल्का फुल्का मूव करेगा, अपना आई ब्लिंक करेगा, लिपसिंग नहीं करेगा। तो वही जो एक्सप्रेशन है वो हम यूज़ कर लेंगे सुनने वाले एक्सप्रेशन में। जैसे आप देख सकते हो मैंने तीन सेकंड तक कुछ भी नहीं बोला और यहाँ पर एक सुनने वाला एक्सप्रेशन आ चुका है। अब इस क्लिप को यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। अब सेकंड बॉय के लिए बैकग्राउंड में ग्रीन कलर ले लेते हैं और सेकंड बॉय का कैरेक्टर ये चूज कर लेते हैं।
बैकग्राउंड में ग्रीन स्क्रीन रहेगा तो वीडियो एडिटिंग के दौरान क्रोमा की के थ्रू हम फर्स्ट वाले कैरेक्टर को सेकंड वाले कैरेक्टर के साथ ऐड कर सकते हैं। फिर ऐसा ही सेम साइलेंट ऑडियो रिकॉर्ड करके दो तीन सेकंड का एक वीडियो बना लेना है। ऑलराइट, सो इस तरह आपके स्टोरी में जब भी आपको लगे कि ये लाइन कोई कैरेक्टर खड़ा होकर बोले तो उसके लिए यहाँ से आप एनिमेशन बना सकते हो। अब अपने स्टोरी में आगे एक हिरन है, एक शेर है, शेर हिरन पर अटैक करता है, ऐसे कुछ सीन्स हैं। तो इन सीन्स को हम एआई आर्ट से बनाएंगे। ये एआई टूल्स ऐसे ऐसे अट्रैक्टिव इमेजेस क्रिएट करेंगे जो बिल्कुल एनिमेशन मूवीज होता है वैसे इमेजेस। हम उनमें एक्स्ट्रा मूवमेंट और इफेक्ट्स लगाकर बिल्कुल एनिमेशन जैसा बना देंगे। एग्जाम्पल के लिए ये वीडियो देखो। ओके, तो एआई टूल्स से फ्री में इमेजेस क्रिएट करवाने के लिए वैसे तो बहुत सारे टूल्स हैं, मैंने 25 से भी ज़्यादा ट्राई किया, बट उनमें से मुझे ये दो सबसे बेस्ट लगे। पहला ब्लू विलो और दूसरा है play ground A I dot com. But इस वीडियो में हम play ground A I dot com से इमेजेस क्रिएट करना सीखेंगे। Play ground A I dot com का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, लिंक पर क्लिक करके वेबसाइट पर आ जाओ, अपने ईमेल या फिर जीमेल से साइन अप कर लो और लॉग इन हो जाओ। लिटरली दोस्तों फ्री में ए आई आर्ट्स जनरेट करने के लिए ये एकदम बेस्ट वेबसाइट है। पता है आपको, यहाँ पर आप फ्री प्लान में पर डे
500 इमेजेस बना सकते हैं।
ओके, सो लॉग इन करते ही आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आपको इस बार्ड बी ए आर डी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सबसे पहले आपको फिल्टर का ऑप्शन दिखाई देगा। इसमें बहुत सारे फिल्टर्स हैं, जो भी चूज करोगे इमेजेस बिल्कुल डिफरेंट क्रिएट करेगा उसी से रिलेटेड। मैंने सारे फिल्टर ट्राई किए हुए हैं, बट ये वाला जो फिल्टर है लस इल्यूमिनेशन, ये बहुत अच्छा है, इससे बहुत अच्छा इमेज आता है एनिमेशन वीडियोस के लिए, तो मैं इसको चूज कर लेता हूँ। फिर यहाँ पर आपको प्रॉम्प्ट लिखना है कि मतलब आप कैसा इमेज क्रिएट करवाना चाहते हो। तो अपने मोरल स्टोरी के लिए हमें स्टार्टिंग में चाहिए एक जंगल, तो इसके लिए मैंने ये प्रॉम्प्ट लिखा हुआ है, मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। An image of a dense lush jungle with a beautiful river flowing through it, और जनरेट पर क्लिक कर देना है। फिर ये फाइव टू टेन सेकेंड्स लेगा और देखो इसने कितना ब्यूटीफुल एक जंगल क्रिएट कर दिया। अगर आपको फिल्टर चेंज करना है तो जस्ट प्रॉम्प्ट को वैसा ही रहने दो और फिल्टर में जाओ और फिल्टर चूज कर लो। जैसे मैं यहाँ पर फिल्टर में फिल्टर लेट ये वाला फिल्टर चूज कर लेता हूँ और जनरेट पर क्लिक कर देता हूँ। ये देखो इस फिल्टर में यही इमेज इसी प्रॉम्प्ट के साथ कैसा आया हुआ है। तो जो सबसे बेस्ट फिल्टर लगा मुझे वो लस इल्यूमिनेशन ही है। अब कुछ लोग ये कहेंगे कि आपने इतना अच्छा इंग्लिश में प्रॉम्प्ट लिखा तब जाकर ऐसा इमेज क्रिएट हुआ, हमें प्रॉम्प्ट लिखना तो आता ही नहीं है, पूरे स्टोरी में कितने इमेजेस लगेंगे और सबके लिए प्रॉम्प्ट कैसे लिखें। तो अगेन इसके लिए भी आपका हेल्प करेगा चैट जीपीटी। देखो कैसे, ये मेरा मोरल स्टोरी है, मैं इसको कॉपी कर लूँगा और चैट जीपीटी में जाऊँगा और यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। शिफ्ट और एंटर दबाऊंगा तो इसका कर्सर नीचे आ जाएगा और यहाँ पर मैं बस एक लाइन लिखूंगा, write the best and most suitable image prompts for this story. Just ये लाइन लिखो और एंटर प्रेस कर दो। आप देख सकते हो इस स्टोरी में लगने वाले जितने भी पॉसिबल इमेजेस हैं उन सबका प्रॉम्प्ट इसने लिख दिया है। अब आपको क्या करना है, एक एक प्रॉम्प्ट को कॉपी करना है और play ground A I dot com पर आना है और यहाँ पर प्रॉम्प्ट में पेस्ट करके जनरेट इमेज कर लेना है। तो इस तरह जितने भी प्रॉम्प्ट्स हैं सबका इमेजेस जनरेट कर लो। आप देख सकते हो इन सभी प्रॉम्प्ट्स को यूज़ करके मैंने इमेजेस क्रिएट कर लिए हैं। मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड करके दिखाता हूँ। लेकिन दोस्तों ये जितने भी ए आई आर्ट्स हमने जनरेट किया है वो सब सिंपल एक स्टैटिक इमेजेज हैं। तो हम इसमें एक छोटा सा काम और करेंगे और इन सभी इमेजेस में जान आ जाएगी, ये सभी थ्री डी वीडियो में कन्वर्ट हो जाएगी इस तरह का।
तो इसके लिए जो सबसे बेस्ट वेबसाइट है वो है convert dot LeiaPix dot com. इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। लिंक पर क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ जाओ और साइन अप पर क्लिक करके अपना अकाउंट बना लो और लॉगिन हो जाओ। लॉगिन होने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा। जस्ट यहाँ पर आपको इमेज अपलोड करना है। तो मैं अपना जो पहला इमेज था जंगल वाला उसको अपलोड कर देता हूँ। ये कुछ सेकंड्स का टाइम लेगा प्रोसेसिंग में और आप देख सकते हो वीडियो रेडी है। इस वीडियो में इसने थ्री इफेक्ट डाला है और मोशन भी दिया है, काफी अट्रैक्टिव लग रहा है। आप इसके मोशन को इन सभी सेटिंग्स के थ्रू कंट्रोल कर सकते हो, तेज कर सकते हो, ऊपर नीचे कर सकते हो। अब इस वीडियो को डाउनलोड करने के लिए इस शेयर के बटन पर क्लिक करो और एम पी फोर चूज कर लो। ये वीडियो एम पी फोर में डाउनलोड हो जाएगा। तो इस तरह आपके पास जितने भी ए आई आर्ट्स हैं सबको यहाँ पर वन बाई वन अपलोड करना है और सबको इस तरह के थ्री डी वीडियो में कन्वर्ट कर लेना है। जैसा आप देख सकते हो मैंने सबका कन्वर्ट कर दिया है। ऑलराइट दोस्तों, तो हमारे पास इस स्टोरी के लिए जितने भी जरूरी चीजें हैं जैसे कि voice over, animation clips, animated type के ए आई इमेजेस, वो सब रेडी हैं। अब हम वीडियो एडिटिंग के थ्रू इन सबको एक साथ मर्ज करेंगे, एक अच्छा सा बैकग्राउंड म्यूजिक देंगे, कुछ इफेक्ट्स लगाएंगे और फाइनल एनिमेशन वीडियो रेडी करेंगे। तो चलते हैं अपने फाइनल स्टेप में, दैट इज वीडियो एडिटिंग. दोस्तों वैसे तो कई सारे फ्री वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर्स हैं, टॉप फाइव के नाम आप स्क्रीन पर देख सकते हो, बट इनमें से मुझे जो सबसे बेस्ट लगा वो ये तीन है, कैपकट, इनशॉट और वी एन वीडियो एडिटर। आज मैं आपको वी एन वीडियो एडिटर पर एडिट करके दिखाऊंगा और वो भी अपने लैपटॉप में, ताकि आप सब लोग को अच्छे समझ में आए, पूरा बड़ा सा डिस्प्ले दिखे। वी एन वीडियो एडिटर एक फ्री सॉफ्टवेयर है। अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है तो इसका मोबाइल ऐप एंड्रॉयड फ़ोन के लिए भी आता है। आप गूगल प्ले स्टोर से ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो और अच्छे से एडिट कर सकते हो। इवन ये आईफोन, आईमैक, विंडोज हर जगह अवेलेबल है। चाहे इसका मोबाइल ऐप हो या डेस्कटॉप ऐप हो, दोनों जगह आपको सारे फीचर्स सेम मिलेंगे, इंटरफेस भी सेम मिलेगा। तो अगर आप इस ट्यूटोरियल को देख रहे हो तो इसकी हेल्प से आप ईजिली मोबाइल ऐप में भी एडिट कर पाओगे। मैं मैकबुक यूज़ कर रहा हूँ तो मैं जाऊँगा ऐप स्टोर पर और सर्च करूँगा वी एन एडिटर और इसको डाउनलोड कर लूँगा। डाउनलोड करने के बाद जैसे आप ओपन करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। सबसे पहले सेटिंग पर क्लिक करो, फिर वाटरमार्क के अंदर जाओ और वाटरमार्क को ऑफ कर दो। फिर न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करोगे तो इसका काफ़ी सिंपल सा इंटरफेस दिखाई देगा। ये इसका एडिटिंग इंटरफेस है, जैसे सब वीडियो एडिटर में होता है। ये इसका टाइमलाइन है जहाँ पे लेयर्स बने हुए हैं। यहाँ से आप ऑडियो, वीडियो, इमेजेस को कट कर सकते हो, ट्रिम कर सकते हो, इफेक्ट्स वगैरह लगा सकते हो। देखो यहाँ पर भी एक वाटरमार्क दिखाई दे रहा है, तो सिंपली इस इमेज पर क्लिक करो और डिलीट कर दो। सबसे पहले हमारे पास जो भी वीडियोस हैं उनको इंपोर्ट कर लेते हैं। तो इसके लिए ऊपर मेनू बार में स्टॉक्स के ऑप्शन पर क्लिक करो, फिर यहाँ पर आपको इंपोर्ट स्टॉक्स का ऑप्शन दिख जाएगा। सिंपली राइट क्लिक करके अपने एनिमेशन वाले फोल्डर में चले जाना है हमें और जो भी वीडियोस हैं उनको सेलेक्ट करके इंपोर्ट कर लेना है। तो आप देख सकते हो ये सभी इंपोर्ट हो गए हैं। इसके बाद स्टॉक पर क्लिक करो, डिफॉल्ट में जाओ और फिल्टर में ऑल पर क्लिक कर दो। यहाँ पे कुछ आपको बैकग्राउंड इमेजेस दिख जाएंगे। तो मैं ब्लैक वाला बैकग्राउंड इमेज ले लेता हूँ टाइमलाइन पर। सिंपली इसको ड्रैग करके टाइमलाइन पर रख दो, ये इमेज टाइमलाइन पर आ जाएगा। दोस्तों ये बैकग्राउंड इमेज हमारे वीडियो के लिए एक बेस लेयर की तरह काम करेगा, जिसके ऊपर कोई भी फुटेज लगाना, कोई भी ऑडियो लगाना बहुत ईजी हो जाएगा। तो इस इमेज पर एक बार क्लिक करोगे तो इसका लेंथ कम ज़्यादा करने वाला एरो आ जाएगा। सिंपली इस पर क्लिक करके इसका लेंथ दो मिनट का कर देते हैं, क्योंकि हमारा जो वीडियो होने वाला डेमो वीडियो वो अप्रॉक्स दो मिनट का होने वाला है।
ये इमेज स्क्वायर में है, इस पर क्लिक करें, फिर क्रॉप पर क्लिक करें और यहां से लैंडस्केप सिलेक्ट कर लो।
अब इस प्लस माइनस पर क्लिक करके पूरे टाइमलाइन को छोटा बड़ा कर सकते हो, तो मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। और राइट, सो जितने भी आप मोरल स्टोरी वीडियो देखोगे जो ज़्यादा व्यूज़ पाते हैं उनके स्टार्टिंग में इस तरह का एक डिस्क्लेमर रहता है। तो हम भी अपने इस वीडियो में एक डिस्क्लेमर लगाएंगे इस तरह का। मैंने चैट जीपीटी की हेल्प से ये डिस्क्लेमर लिख लिया है। आप चाहो तो इस डिस्क्लेमर को अपने वीडियोस के लिए भी same as it is use कर सकते हो। मैंने आपका टाइम बचाने के लिए इस डिस्क्लेमर का एक ब्लैक बैकग्राउंड में इमेज बना लिया है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से इस इमेज को डाउनलोड कर लो और यहाँ एडिटर में इंपोर्ट कर लो और ड्रैग करके अपने टाइमलाइन के स्टार्टिंग में रख लो और इसका ड्यूरेशन जस्ट एक या दो सेकंड कर लो। वैसे आप चाहो तो इस एडिटर का टेक्स्ट यूज करके भी यहाँ पे डिस्क्लेमर लिख सकते हो, बट ऐसा लुक देने में आपको बहुत ज़्यादा कस्टमाइज करना पड़ेगा, बहुत टाइम लगेगा। तो बेटर ये है कि डिस्क्लेमर टेक्स्ट को कॉपी करो, कैनवा में जाओ, ब्लैक बैकग्राउंड लो और वहां पर ये टेक्स्ट पेस्ट कर दो। वहां पर इसको अरेंज करने में, ऐसा लुक देने में बहुत कम समय लगेगा और उस इमेज को यहाँ पर लगा सकती हो। ऑलराइट, सो इसके बाद जो हमने एडोबी एक्सप्रेस पर ऑडियो के साथ जो ये कैरेक्टर एनिमेशन बनाया था वो सभी क्लिप्स सीक्वेंस वाइज यहाँ पर ड्रैग करके टाइमलाइन पर रख देंगे। आप देख सकते हो मैंने रख दिया है। यहाँ देखो इन दो वीडियो क्लिप के बीच एक गैप है। इस प्लस के बटन पर क्लिक करके जूम करोगे तो आपको अच्छे से दिख जाएगा। तो इस गैप को कम कर लेते हैं, सिंपली इसको ड्रैग करके एक दूसरे से चिपका देंगे। लास्ट जो ऑडियो है जिसमें तुम अपने हर लक्ष्य को पा सकते हो, इसके बाद से जो भी वॉइस ओवर है इसके आगे का उन सबको अपने ऑडियो फोल्डर में जाओ और सीक्वेंस वाइज ड्रैग करके टाइमलाइन पर रख दो। अगर बीच में कोई गैप है तो उसको हटा दो। आप देख सकते हो मैंने सभी ऑडियो को एक सीक्वेंस में रख दिया है। एक बार प्ले करके सुन लेते हैं।
जिसकी मदद से तुम अपने हर लक्ष्य को पा सकते हो।
रमेश और सुरेश उत्साहित हो गए। ऋषि ने शुरू किया। एक घने जंगल में एक अत्यंत सुंदर हिरण रहती थी। वह जंगल एक बड़े सुंदर नदी के किनारे था। एक दिन हिरण नदी में पानी पीने गई।
अब यहाँ पे जो ऑडियो है रमेश और सुरेश उत्साहित हो गए, तो इसको एडिट कर लेते हैं। हमें यहाँ पर रमेश और सुरेश दोनों को एक वीडियो के अंदर रखना है और ऐसा इमोशन दिखाना है कि लगे उत्साहित हो रहे हैं। तो इसके लिए सिंपली जो हमने एडोबी एक्सप्रेस में साइलेंट ऑडियो के साथ ये क्लिप बनाया था रमेश का, आप देख सकते हो कि ये क्लिप हमारे वॉइस ओवर ऑडियो से बड़ा है। तो इसमें हम देखेंगे कि रमेश कहाँ पर अपना एक्साइटमेंट दे रहा है, वो वाला पार्ट रख लेंगे, बाकी स्ट्रीम के बटन से कट करके रिमूव कर देंगे और वॉइस ओवर का जितना लेंथ है उतना ही क्लिप का लेंथ एडजस्ट करके कर लेंगे। इस वीडियो में केवल रमेश है, हमें सुरेश को भी इसके अंदर लाना है। तो इसके लिए जो हमने ग्रीन स्क्रीन पर सुरेश का वीडियो बनाया था अब इस पर एक बार क्लिक करके यहाँ से इसका एक डुप्लीकेट बना लो और इस डुप्लीकेट वाले क्लिप को ड्रैग करके रमेश वाले क्लिप के ऊपर रख दो और इस मेन वाले क्लिप को डिलीट कर दो। अब यहाँ पर आपको एक चीज समझना है जो वीडियो एडिटिंग में आपको बहुत हेल्प करेगा। यहाँ पर दो क्लिप है, लेकिन केवल जो ऊपर वाला क्लिप है वही क्यों दिख रहा है? तो वीडियो एडिटिंग में ऐसा ही होता है, जो ऊपर वाली लेयर होती है वही हमें दिखती है। अगर आप चाहते हो कि नीचे वाली भी लेयर दिखे तो इसके आसपास जितने भी ग्रीन स्क्रीन है वो सब हटा दो। और ग्रीन स्क्रीन हटाने के लिए इस वीडियो पर एक बार क्लिक करो तो यहाँ पर आपको क्रोमा की का ऑप्शन दिख जाएगा। जस्ट इस क्रोमा की वाले आइकन पर क्लिक करो, फिर आपके स्क्रीन पर ऐसा एक कलर पिकर आ जाएगा। इस कलर पिकर को थोड़ा बहुत इधर उधर एडजस्ट करोगे तो आपके स्क्रीन का ग्रीन स्क्रीन हट जाएगा और आप देख सकते हो पीछे का जो कैरेक्टर है वो भी दिखने लगा है और दोनों एक स्क्रीन में आ गए हैं। अब दोस्तों आगे का जितना भी वॉइस ओवर है उन पर एडिटिंग करने के लिए उन वॉइस को सुनना है और जो भी हमने थ्री डी इफेक्ट वाले वीडियो बनाए थे इस वॉइस से मैच करता हुआ लगाते जाना है। बस इस बात का ध्यान रखो कि ऑडियो में जो भी चीज़ बोली जा रही है स्क्रीन पर वही वीडियो आए, वही इमेज आए, जितने ड्यूरेशन तक जो चीज़ बोली जा रही है वही मैच करता हुआ आए। जैसे ये वाला ऑडियो है, ऋषि ने शुरू किया एक घने जंगल में। इस ऑडियो पार्ट पर मैं एडिटिंग करके दिखाता हूँ। तो इसके लिए चाहिए हमें एक घना जंगल जो कि हमने बनाया था। आप ये थ्री डी इफेक्ट वाला वीडियो देख सकते हो। इसको ड्रैग करके टाइमलाइन पर रख दो। इस क्लिप का लेंथ ऑडियो से बहुत बड़ा है तो यहाँ ट्रिम पर क्लिक करके कट कर लेंगे। अब देखो ये क्लिप स्क्वायर शेप में है, अच्छा नहीं लग रहा है, हमें चाहिए फुल स्क्रीन यूट्यूब साइज का। तो इस क्लिप पर क्लिक करो, क्रॉप पे क्लिक करो और यहाँ यूट्यूब साइज सेलेक्ट कर लो, ये फुल स्क्रीन पर हो जाएगा। तो इस तरह जितने भी आगे के वॉइस ओवर हैं उस पर थ्री डी इफेक्ट वाले वीडियो इस तरह से लगाकर पूरा एडिटिंग कर लो। मैं आपको करके दिखाता हूँ फास्ट फॉरवर्ड करके। ऑलराइट दोस्तों, तो इस तरह हमारा ये बेसिक वीडियो एडिटिंग हो गया। अब मैं आपको एक अच्छा सा बैकग्राउंड म्यूजिक और एक इफेक्ट लगा के दिखाता हूँ। ट्राई करो आपके वीडियो का फर्स्ट टेन सेकेंड इंगेजिंग हो। यहाँ पे जो हमने डिस्क्लेमर लगाया है इसमें कोई भी मूवमेंट नहीं है, तो अगर हम इसमें कोई इफेक्ट डाल दें अच्छा सा तो ये काफी इंटरेस्टिंग बन जाएगा। तो इफेक्ट देने के लिए इस इमेज पर क्लिक करो और यहाँ पर एफएक्स का एक बटन है, इस पर क्लिक करो तो आपके सामने कई सारे इफेक्ट्स आ जाएंगे। मुझे ये जूम आउट वाला इफेक्ट अच्छा लग रहा है तो इस पर एक बार क्लिक करोगे तो ये इफेक्ट इस इमेज में लग जाएगा। आप देख सकते हो काफी अच्छा लग रहा है। बहुत ईजी है दोस्तों वीएन वीडियो एडिटर पर एडिट करना। दो तीन बार आप खुद से ट्राई करोगे तो अच्छे से एडिट करने लग जाओगे। अब अपने इस मोरल स्टोरी में एक अच्छा सा बैकग्राउंड म्यूजिक लगा देते हैं। यूट्यूब का एल्गोरिदम ऐसा है कि वो म्यूजिक को बहुत जल्दी डिटेक्ट करता है, बहुत एक्यूरेसी के साथ, और तुरंत कॉपीराइट दे देता है। इसलिए म्यूजिक से जीरो टॉलरेंस। तो हमेशा म्यूजिक यूट्यूब का जो ऑडियो लाइब्रेरी है वहीं से डाउनलोड करके लगाओ, वही हंड्रेड परसेंट सेफ है। मैंने आप लोगों के लिए जो यूट्यूब लाइब्रेरी है उसमें से टॉप एट म्यूजिक डाउनलोड कर लिया है। ये सभी इंस्पायरिंग और मोटिवेशनल म्यूजिक है जो आप मोरल स्टोरी में यूज कर सकते हो। ये सब पॉपुलर म्यूजिक है जो बहुत सारे लोग यूज करके मिलियंस में व्यूज पाते हैं। स्क्रीन पर आप देख सकते हो सभी म्यूजिक के नाम लिखे हुए हैं। आप वन बाय वन नाम सर्च करके डाउनलोड कर सकते हो या फिर मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर इन सभी ऑडियो का लिंक दे दूंगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जैसे इस म्यूजिक का नाम है लिक्विड टाइम, इसको सुनो, है ना। अच्छा, इस म्यूजिक को एज अ बैकग्राउंड म्यूजिक लगाने के लिए सिंपली इसको डाउनलोड करो और वहां से डायरेक्ट ड्रैग करके अपने टाइमलाइन पर रख दो। ड्रैग करके स्टार्टिंग में लगा दो। अब इस बैकग्राउंड म्यूजिक पर क्लिक करोगे तो यहाँ वॉल्यूम का ऑप्शन आएगा, यहाँ से इसका वॉल्यूम घटाकर 10 टू 20% के बीच कर दो। बैकग्राउंड म्यूजिक मेन ऑडियो के साथ हल्का हल्का बजना चाहिए, इसीलिए इसका वॉल्यूम लेवल 10 टू 20% के बीच में रखो। ऑलराइट, तो दोस्तों इस तरह पूरा वीडियो एडिट कर सकते हो। जितना आप टाइम दोगे उतना ही अच्छे से एडिट करोगे। अब इस वीडियो को फाइनली एक्सपोर्ट करने के लिए इस शेयर के बटन पर क्लिक करो। फिर यहाँ से आप फोल्डर चूज कर लो कि कहाँ पर आप इस वीडियो को सेव करना चाहते हो। यहाँ पर एक्सपोर्ट सेटिंग है, जहाँ से आप वीडियो की क्वालिटी, फ्रेम पर सेकंड, ये सब चीजें चेंज कर सकते हो। ये बाय डिफॉल्ट ऑटो में आता है। अगर आप ऑटो पर ही एक्सपोर्ट कर देते हो तो आपका वीडियो फुल एचडी में एक्सपोर्ट होगा। अगर आप चाहते हो कि 4K में एक्सपोर्ट करें तो मैनुअल पर क्लिक करो और यहाँ पर रेजोल्यूशन में 4K पर कर दो। अगर आप फ्रेम पर सेकंड बढ़ाना चाहते हो तो वो भी ऑप्शन है। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा है। फ्री वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर में 4K तक के वीडियो आप एक्सपोर्ट कर सकते हो और यहाँ पर जस्ट एक्सपोर्ट पर क्लिक कर दो। ये वीडियो कुछ देर तक प्रोसेस करेगा और फाइनली एक्सपोर्ट कर लेगा। आप देख सकते हो हमारा वीडियो एक्सपोर्ट हो चुका है। अब इसको फाइनली प्ले करके देखते हैं कि कैसा बना है।
एक जंगल में रमेश और सुरेश नामक दो दोस्त रहते थे। एक दिन उन्हें एक बुजुर्ग ऋषि मिला। ऋषि ने कहा,
तुम दोनों बहुत भोले और अच्छे हो। आज मैं तुम्हें एक जीवन बदलने वाली जंगल की कहानी सुनाऊंगा, जिसकी मदद से तुम अपने हर लक्ष्य को पा सकते हो।
रमेश और सुरेश उत्साहित हो गए। ऋषि ने शुरू किया। एक घने जंगल में एक अत्यंत सुंदर हिरण रहती थी। वह जंगल एक बड़े सुंदर नदी के किनारे था। एक दिन हिरण नदी में पानी पीने गई और वहां उसे एक शेर दिखाई दिया। शेर को देखकर हिरण डर गई और जल्दी से भागने लगी। शेर भी हिरण को खाने के लिए दौड़ने लगा।
तो आप देख सकते हो काफी इंटरेस्टिंग लग रहा है। अगर मैं इस मोरल स्टोरी वीडियो को यूट्यूब पर अपलोड कर दूं एक अट्रैक्टिव टाइटल और कैची थंबनेल के साथ, तो बहुत ज्यादा चांस है कि ये वीडियो 1 लाख व्यूज क्रॉस कर दे। ओके, तो दोस्तों अब बात करते हैं अपने इस वीडियो के सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट पर कि इन वीडियोस को यूट्यूब पर अपलोड करके कितना पैसे कमा सकते हो, कैसे कमा सकते हो, क्या फुल्ली एआई से बनाया हुआ वीडियो मोनेटाइज होगा, इसके लिए कुछ बेस्ट टिप्स और स्ट्रैटेजीज। देखो, मैंने कई मोरल स्टोरी बनाने वाले यूट्यूब चैनल का रियल अर्निंग रिपोर्ट देखा तो पता चला कि इस तरह के वीडियोस पर यूट्यूब एड से हर 3 से 4 हज़ार व्यूज़ पर एक डॉलर आराम से मिल जाता है। यानी अगर आपका चैनल मोनेटाइज है और आपके किसी वीडियो पर 1 लाख व्यूज़ आ गया तो उस 1 लाख व्यूज़ से आप 30 से 35 डॉलर आराम से कमा लोगे, जो कि ऐसे वीडियोस पर नॉर्मली आ ही जाते हैं। और अगर आपके चैनल पर कई सारे वीडियोस अपलोडेड हैं और सारे वीडियोस को मिलाकर आपके चैनल पर रोज़ 1 मिलियन व्यूज़ आ गया तो आप रोज़ 300 से 400 डॉलर कमा लोगे।
जैसे आप इस वीडियो को देखो, इस सिंगल वीडियो पर 10 मिलियन व्यूज़ है, यानी इस सिंगल वीडियो से इस बंदे ने मिनिमम तीन हज़ार डॉलर कमा लिया होगा। अगर आप भी इनकी तरह एआई से बने हुए एनिमेटेड स्टोरी वीडियोस अपलोड करके यूट्यूब से पैसे कमाना चाहते हो तो आप इन तीन स्टेप्स को जरूर फॉलो करो। स्टेप वन, डिस्क्रिप्शन में मैंने एक कंप्लीट दो घंटे पैंतीस मिनट का free YouTube Automation Course का लिंक दिया हुआ है। वो कोर्स हिंदी में है, उसको कंप्लीट कर लो। इस कोर्स में एक ऐसा बंदा कंप्लीट यूट्यूब ऑटोमेशन की ट्रेनिंग दे रहा है जिसने कई सारे चैनल बनाकर बहुत सारे पैसे कमाए हैं। इस ट्रेनिंग में आप बिल्कुल स्टार्टिंग से यूट्यूब चैनल क्रिएट करने से लेकर लोगो बनाना, बैनर बनाना, पूरा चैनल क्रिएट करना, राइट टाइम पर वीडियो अपलोड करना, कैसे अट्रैक्टिव टाइटल लिखना है, थंबनेल कैसे कैची बनाना है, कब अपलोड करना है, क्या डिस्क्रिप्शन लगाना है, क्या टैग लगाना है, ये सब स्ट्रैटेजी तो सीखोगे ही। साथ में आप यूट्यूब ऑटोमेशन के कुछ टिप्स सीखोगे, कोई भी चैनल डेड कैसे होता है, क्या मिस्टेक्स नए यूट्यूबर करते हैं, अगर आपके चैनल पर बिल्कुल व्यूज ही ना आए तब क्या करना है, तो ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ें सीखकर अपना एक यूट्यूब चैनल बना लो। स्टेप टू, चैनल बना लेने के बाद अब आपको इस तरह के AI animated moral story video बनाना है और अपलोड करना है। जितना अच्छा आपका स्टोरी रहेगा उतना ही चांस है कि वीडियो पर ज़्यादा व्यूज़ आए। हर महीने आपको कम से कम चार पाँच वीडियो तो जरूर अपलोड करना है। अगर आप ऐसा करते हो तो आप देखोगे कि दो महीने के अंदर ही आपका एक दो वीडियो एक या दो लाख व्यूज़ क्रॉस कर देगा और वही दो वीडियो आपको चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम दे देगा और एक हज़ार सब्सक्राइबर दे देगा। इससे आप मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल हो जाओगे। बट यहाँ पर आपके मन में एक डाउट आ रहा होगा कि क्या फुल्ली एआई से बने हुए वीडियोज़ वाले चैनल मोनेटाइज होगा? तो इसका आंसर है हाँ। कई सारे एआई जनरेटेड कंटेंट वाले चैनल ऑलरेडी मोनेटाइज हो गए हैं, आप यूट्यूब पर रिव्यू देख सकते हो। बट आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, नहीं तो आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। देखो, आपका सभी वीडियो एक ही जैसा नहीं लगना चाहिए, एक ही फॉर्मेट में नहीं होना चाहिए। अगर आपके सारे वीडियो एक ही जैसे दिखते हैं, बस आप एक ही टेम्पलेट में सारे वीडियो बनाते जा रहे हो, same character, same music, same text, same जगह पे सेम फॉन्ट, और बस आप ऑडियो चेंज कर रहे हो, तो ऐसा काम नहीं चलेगा। इससे यूट्यूब को लगेगा कि ये रीयूज्ड और रिपीटेटिव कंटेंट है, इससे आपके चैनल को मोनेटाइज नहीं करेगा। आपको हर वीडियो यूनिक बनाना होगा, लगे कि अलग-अलग कैरेक्टर है, अलग-अलग स्टोरी है, अलग-अलग एडिटिंग हुई है, ऐसा लगना चाहिए। थंबनेल, टाइटल भी सब अलग-अलग होना चाहिए। चैनल का लोगो बना लो, बैनर बना लो, हर वीडियो में कोई भी म्यूजिक सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी से यूज करो। मैंने डिस्क्रिप्शन में टॉप एट म्यूजिक का लिंक दिया हुआ है, आप डाउनलोड कर सकते हो। चैनल का जो अबाउट सेक्शन है उसमें भी चैनल के बारे में लिखो, चैनल का पर्पस लिखो, अपने बारे में लिखो। चैनल के सेटिंग में जाके टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन कर लो। जैसे ही आप अपना चैनल मोनेटाइजेशन के लिए अनेबल करते हो तो यूट्यूब टीम आपके चैनल को रिव्यू करती है, और अगर आपका channel kids, cartoon, moral story, family से रिलेटेड है तब तो यूट्यूब टीम यूँ समझ लो लेंस लगाकर आपका चैनल चेक करेगी। इसलिए आपको क्या करना है कि आपके चैनल पर जो भी वीडियो सबसे ज़्यादा व्यूज़ पाए हैं उनका डिस्क्रिप्शन, टाइटल, थंबनेल सब कुछ अच्छे से लिखो। कोई भी चीज़ वीडियो से हटकर मत लगाओ, कोई फालतू हैशटैग या हेटफुल वर्ड मत लिखो। आपका हर वीडियो किड्स और फैमिलीज़ के लिए अच्छा होना चाहिए, उसे समाज में कोई भी नेगेटिव इंपैक्ट नहीं पड़ना चाहिए। तो मोरल स्टोरी ऐसा ही लिखो जिससे कुछ सीखने को मिले, कोई पॉजिटिव मैसेज मिले।
तो अगर आप इन सब चीज़ों को फॉलो करते हो, सही करके फिर मोनेटाइजेशन के लिए अनेबल करते हो, तब आपका चैनल बहुत जल्दी मोनेटाइज हो जाएगा। दोस्तों, वैसे तो अभी एआई कंटेंट वाले चैनल को यूट्यूब मोनेटाइज कर रहा है, बट आगे का क्या होगा कोई नहीं कह सकता है। तो आपका समय और मेहनत बर्बाद ना हो, इसके लिए आपको क्या करना है, एक एक्स्ट्रा सिक्योरिटी लेयर लेके चलना है हमेशा, ताकि आपका चैनल हमेशा सेफ रहे। और वो ये है कि दो वीडियो आप फुल्ली एआई कंटेंट वाले डालो और एक वीडियो में अपना वॉइस ओवर डालो। यस दोस्तों, अपना खुद का ओरिजिनल वॉइस ओवर, इससे आपका चैनल सेफ रहेगा। अब कुछ लोग ये बहाना बनाएंगे कि यार अपना वॉइस ओवर करने के लिए एक एक्सपेंसिव माइक चाहिए, स्टूडियो चाहिए, लैपटॉप चाहिए, पता नहीं क्या क्या। तो ऐसा नहीं है दोस्तों, आप जस्ट अपने स्मार्टफोन से कोई भी वॉइस ओवर करो और उस ऑडियो को इस एआई टूल पर अपलोड करो जिसका नाम है एडोबी पॉडकास्ट। ये टूल आपके ऑडियो को काफ़ी क्लियर कर देगा, इन्हेंस करके जितने भी बैकग्राउंड नॉइस थे उसको सबको रिमूव करके एकदम शानदार ऑडियो बना देगा। मैं आपको अपना खुद का वॉइस ओवर करने के लिए इसलिए कह रहा हूँ कि यूट्यूब का जो टैगलाइन है वो है ब्रॉडकास्ट योरसेल्फ। इसका सीधा मतलब ये है कि यूट्यूब चाहता है कि आप अपने आप को ब्रॉडकास्ट करो, आपका जो भी क्रिएटिव या पर्सनल वैल्यू है वो आपके वीडियो में होना चाहिए, दिखना चाहिए। अगर आपका भी वॉइस ओवर रहेगा तो ये चीज़ पूरी हो जाएगी। ऑलराइट दोस्तों, तो ये तो हो गया एआई से वीडियोस बनाकर पैसे कमाने का तरीका, बट इसमें भी बहुत सारी चीज़ें लिमिटेड हैं। जैसे कि आप अपने मनपसंद का एनिमेशन नहीं बना पा रहे हो, हर चीज़ को अपने हिसाब से नहीं एनिमेट कर पा रहे हो। तो अगर आप चाहते हो कि आपका चैनल 100% सिक्योर रहे, सेफ रहे, लॉन्ग टर्म आप खूब ज़्यादा पैसे कमा सको, आपका वीडियो बाकी लोगों से बिल्कुल यूनिक और अलग लगे, आपके जैसा कोई वीडियो ना बना पाए, तो आपको ये स्ट्रैटेजी फॉलो करना चाहिए। ये देखो, ये है स्किल्सिया का complete 2D animation course Hindi में। इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद आप हर तरह के, लिटरली हर तरह के बेसिक से एडवांस लेवल 2D animation बना सकते हो। जो चीज़ चाहो, जैसा चाहो उस चीज़ को एनिमेट कर सकते हो, किसी भी वीडियो में जान डाल सकते हो, कोई नया कैरेक्टर सोच के बना सकते हो, मार्केट में लॉन्च कर सकते हो। इस कोर्स में आपको दो सॉफ्टवेयर पर 2D animation सिखाया जाएगा, पहला एडोबी एनिमेट और दूसरा एडोबी कैरेक्टर एनिमेटर। जितने भी आप 2D animated cartoon videos देखते हो यूट्यूब पर, वो सभी इन्हीं सॉफ्टवेयर पर बने होते हैं। अगर आपको ड्राइंग स्केचिंग नहीं आती है या 2D animation के बारे में कुछ भी नहीं पता है, तब भी आप इस कोर्स को कर सकते हो, क्योंकि ये कोर्स बेसिक से एडवांस लेवल कोर्स है। इसमें एकदम स्टार्टिंग से सब कुछ सिखाया गया है। ये स्किल्सिया का मोस्ट लव कोर्स है, क्योंकि इस कोर्स को कंप्लीट करके आज सैकड़ों लड़के फ्रीलांसिंग से, फुल टाइम जॉब से as a 2D animator काफ़ी अच्छे पैसे कमा रहे हैं। इस कोर्स पर 5 डेज़ का 100% मनी बैक गारंटी है। अभी तो इस कोर्स का प्राइस उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये है, बट अभी स्किल्सिया ऑफर कर रहा है fzFact सब्सक्राइबर्स के लिए एक ह्यूज डिस्काउंट। आप 41% डिस्काउंट पा सकते हो ये Coupon Code यूज़ करके। बट ये Coupon Code बस आप लोगों में से फर्स्ट 500 लोगों के लिए है, तो इस ऑफर को मिस मत करो। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इस कोर्स को कंप्लीट कर लो। जैसे आप इस कोर्स को कंप्लीट करोगे उसके बाद आप अपने मोरल स्टोरी वीडियो में नेक्स्ट लेवल का काफ़ी आर्टिस्टिक 2D animated video लगाना स्टार्ट कर देंगे। इससे आपका चैनल ग्रोथ बहुत बढ़ जाएगा, हर वीडियो पे काफ़ी ज़्यादा वॉच टाइम आएगा, उससे वायरल भी हो जाएगा। और इस तरह आप धीरे-धीरे अपना 2D animation skill plus AI को यूज़ करके बाकी लोगों को पीछे कर सकते हो।
स्टेप थ्री, अपनी अर्निंग और बढ़ाने के लिए आप एक काम और कर सकते हो कि जितने भी मोरल स्टोरी वाले चैनल्स हैं उन टॉप टेन चैनल्स को सब्सक्राइब कर लो। उनके चैनल पे जाओ, जो वीडियो सबसे ज़्यादा व्यूज़ पा रहे हैं उनका टाइटल देखो, कैसे थंबनेल अपलोड कर रहे हैं वो देखो, कैसे डिस्क्रिप्शन लिखे हुए हैं, स्टोरी क्या है वो देखो। इससे आपको पूरा आइडिया लग जाएगा कि मार्केट में किस तरह के लोग स्टोरी ज़्यादा पसंद करते हैं, कौन सा टाइटल डालने पर ज़्यादा व्यूज़ आता है, किस तरह के टैग्स यूज़ करते हैं। रही बात टैग्स की, तो आप अपने क्रोम ब्राउज़र में जाओ और ये वाला क्रोम एक्सटेंशन इंस्टॉल कर लो। इसका नाम है सोशल ब्लेड। जैसे आप इंस्टॉल कर लोगे तो जब भी कोई यूट्यूब वीडियो देखोगे तो यहाँ पर उस वीडियो में जो भी टैग यूज़ किया गया है वो आ जाएगा। तो यहाँ से आपको टैग का भी आइडिया लग जाएगा। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो? उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो मिलते हैं बहुत जल्द ऐसे ही एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तो अभी के लिए इतना ही। Thanks for watching.